Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे। और जैसा कि आप नाम देख सकते हैं, ये sleepy owl coffee, ठीक है। तो इसी जैसे ये पैकेजिंग आई है, इसी में मेरे को ये आज डिलीवर हुआ है। और पैकेजिंग बाहर से तो काफ़ी अच्छी है। तो सबसे पहले मैं इसको प्रोडक्ट जो है अपना वो निकाल लेता हूँ। तो हम जो ये पैकेजिंग है इसको हम साइड रख देते हैं। तो आप जो बॉक्स है इस पर भी नाम चेक कर सकते हैं, sleepy owl hot brew coffee, ठीक है। ये एक प्रोडक्ट है जो मैं रिसेंटली अभी सोशल नेटवर्किंग साइट पर काफ़ी आ रहा है, इसका प्रमोशन बहुत हो रहा है। तो ये मैंने इंस्टाग्राम पे मैंने देखा था, तो फिर उसके बाद मुझे इसके नाम से ही बहुत क्यूरियोसिटी हुई, तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार इसको देखा जाए। फिर मैंने इसकी उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके एक्सप्लोर किया, तो मैंने सारी डिटेल्स इसके बारे में चेक करी और मैंने ये परचेज़ कर लिया, ठीक है। साथ ही साथ जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो प्रोडक्ट है मैंने तीन सौ रुपये का मुझे मिला है, ठीक है। और कैश ऑन डिलीवरी ही मैंने चूज़ किया था। मैंने सोचा नया ब्रांड है तो कुछ रिस्क नहीं लेना चाहिए। और तीन दिन के अंदर मुझे डिलीवर हो गया। बहुत डिलीवरी का बहुत फास्ट तो नहीं कहूँगा, बट अभी नया प्रोडक्ट है तो काफ़ी अच्छा है। बाकी मैं हर समय कोऑर्डिनेट कर रही थी वो टीम। और डिलीवरी होने के बाद अगर कोई आपको ट्रैक करना है तो व्हाट्सएप पे भी बहुत अच्छा इनिशिएट है इनका, आप कर सकते हैं। कोई ऐसा नहीं लगेगा कि आपने पैसे कहीं फंसा दिए। और बहुत ही अच्छी शुरुआत है। इसका जो क्यूरियोसिटी की वजह से मैंने ये प्रोडक्ट मंगाया है, क्योंकि इसका तो नाम थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। बाकी इसका सोशल नेटवर्किंग बहुत ज़्यादा प्रमोशन चल रहा है इसी वजह से। तो गाइस चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो made with heart in India, तो मतलब इंडिया का प्रोडक्ट है, इंडिया में बना है। और यहाँ पे भी इसका मेंशन है कि जो जो कर्नाटका के फार्म है वहाँ पे जाके इसका प्रोडक्शन हुआ है। कुछ तीन स्टेप भी मेंशन है ईजिली जो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कि जैसे add hundred M L of hot water and brew it for five minutes. Second step है warm up fifty M L of milk in a pan. Third step है add the hot milk to the concentrate बोला। तो ये कुछ तीन स्टेप है जो आप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डेट अगर हम चेक करें तो 24 फरवरी 2021 इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट मेंशन है। और यहाँ पे इन्होंने इसी प्रोडक्ट में अपना जो इंस्टाग्राम का है हैंडल वो भी यहाँ पे शो किया गया है, sleepy owl coffee. तो इसका नाम बहुत डिफरेंट था तो मुझे ये लगा कि मंगाना चाहिए। और इसका प्राइस भी यहाँ पे मेंशन है थ्री हंड्रेड रुपीज़। साथ ही साथ इसकी जो नेट क्वांटिटी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और इसके अंदर ब्रू बैग्स हैं बेसिकली, ये तो यहाँ पे आप देख ही रहे हैं, ठीक है, ब्रू बैग्स हैं। और ऊपर से देख लेता हूँ आपको कुछ क्या मेंशन है। और इंस्टेंट कॉफ़ी है और पाँच मिनट के अंदर कोई पाँच मिनट के अंदर प्रिपेयर हो जाती है, कोई एक्स्ट्रा आपको इक्विपमेंट नहीं रिक्वायर्ड इसके अंदर। तो और ये सील्ड पैक है बॉक्स, चारों तरफ से बहुत अच्छे पैकेजिंग में है, कोई डैमेज नहीं है। अगर हम नई कंपनी के हिसाब से भी देखें इसको, अगर नहीं भी देखें तब भी बहुत अच्छा इनका प्रेजेंटेशन है। नेट क्वांटिटी टेन एन लिखा है यहाँ पे, ये मैंशन है, इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग है। तो अब इसकी अनबॉक्सिंग हम कर लेते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको अनबॉक्सिंग से पहले बता दूं, तो जो इसके अंदर जैसे टेन पैक्स होंगे और एक पैक जो होगा वो साढ़े बारह ग्राम का होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे इसका क्यू आर कोड मेंशन भी मेंशन है, वो भी आप चेक कर सकते हैं, जो क्यू आर कोड होता है इसका, ठीक है। तो अब हम इसकी एक बार अनबॉक्सिंग कर देते हैं, अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इसको हम।
अनबॉक्सिंग करते के साथ यहाँ पे एक इनका क्यू आर स्कैन करने के लिए आया है, ठीक है। तो उसमें मेंशन है कि अगर आपको अपना कैमरा, अगर यहाँ पे आपको जानना है इसके बारे में, तो आप हमें इसको स्कैन कर सकते हैं, तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी बॉक्स के अंदर, ठीक है, बरिस्ता से कुछ प्रो टिप्स यहाँ पे मेंशन है किए हैं इन्होंने कि आप इन सब प्रोसीजर को फॉलो करके, मैं आपको दिखा देता हूँ कैमरे में, आप बाद में इसको कर सकते हैं। ये सब प्रोसीजर हैं जिनको आप फॉलो करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर कोई इन्फॉर्मेशन है जो आपको चीज़ अच्छी नहीं लगी या अपना कोई फीडबैक, आप इनको यहाँ पे शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम साइड रख देते हैं। और अब मैं सारे के सारे पैकेजिंग पर निकाल लेता हूँ। ये हमारे कुछ पैकेजिंग्स आए हैं इस तरह से, तो टोटल दस हैं ये, ठीक है। ये हमारा एक सैशे है, हॉट ब्रू स्लीप ऑल नाम मेंशन है, हॉट ब्रू कॉफ़ी। और बहुत अच्छा पैकेजिंग है, बहुत डिफरेंट है, कलर भी बहुत अच्छा है इसका बाहर पैकेजिंग का, ठीक है। कुछ यहाँ पे जिनकी फर्स्ट पैकेजिंग मैं अभी यूज़ करूँगा उस पर दिखाना चाहता हूँ कि जो मुझे बहुत अच्छा लगा। देखिए यहाँ पे मेंशन भी है कि made with paper on top of aluminium and contains no plastic at all. तो मतलब कोई प्लास्टिक मटेरियल इसमें यूज़ नहीं किया है, कोई भी प्रिजर्वेटिव यूज़ नहीं है। और अगर आप बॉक्स भी देखें, इसकी पैकेजिंग भी देखें इसमें आया है, तो उसमें कोई भी दूर दूर तक भी प्लास्टिक नहीं है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। जो भी आगे जो कंपनीज है जिनसे ये आगे जाके ग्रो करेगी, कोई यही सब स्टेप्स होते हैं जिससे पता लगता है कि हाँ आपकी कंपनी कहाँ तक जाएगी, क्योंकि एक नया आइडिया होता है, ठीक है। तो उससे जो डिफरेंट कंपनीज हैं उनको एक बहुत अच्छी एक राइवलरी मिल जाएगी इसकी वजह से। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बाकी यहाँ पे ये मेंशन है कि एक कप ही बनाएगा जितना भी है, इसको आप इजीली यहाँ पे कर कर सकते हैं। वो मैं आपको भी नेक्स्ट प्रोसेस करके दिखा देता हूँ। चलिए इसकी हम प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो हम जो हमने दूध यहाँ पे ले लिया है ऑलरेडी, ये गर्म है। तो मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो sleepy ऑल कंपनी इनके ना एक, जैसे अभी ये हॉट ब्रू कॉफ़ी है, तो मतलब गर्म दूध में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सेम ऐसा ही इनका कोल्ड कोल्ड ब्रू कॉफ़ी भी अवेलेबल होता है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। इनकी वेबसाइट पर सारी डिटेल मेंशन है। तो मुझे हॉट पसंद है कॉफ़ी, तो इसलिए मैंने हॉट मंगाया। तो सबसे पहले हम जो पहले सबसे पहले मैं सैशे को ही ओपन कर लेता हूँ। तो आप आवाज़ भी सुन सकते हैं, आपको पता लग जाएगा प्लास्टिक की आवाज़ नहीं है, ये पेपर है। तो ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लग रही है। और हम इस पैकेजिंग को ओपन करते हैं तो हमें मिलता है ये प्रोडक्ट। तो ये कॉफ़ी टी बैग है, कॉफ़ी बैग है सॉरी, इस तरह का ये कॉफ़ी बैग है, आप देखें। और बहुत अच्छा एरोमा आ रहा है अभी से इसके अंदर, और बहुत अच्छी क्वालिटी का भी प्रोडक्ट है जो इसका बैग है, आप देख सकते हैं। ये इसका बैग है और ये इनका लोगो है इस कंपनी का। और अभी से ही अभी तक हमने इसको यूज़ भी नहीं किया, बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रही है कॉफ़ी की, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, ठीक है। और कहीं से कोई लीकेज या ऐसा कुछ नहीं है जैसे बाकी कुछ कॉफ़ीज़ में होता है, आपने परचेज़ किया और साथ ही साथ वो कहीं ना कहीं से साइड से थ्रेडिंग हट गई, वो निकल गया, ऐसा कुछ नहीं है। अब हम इसको डिप कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको इसमें डालेंगे अपने ग्लास में, उसके बाद हम इसको साथ रखते हुए जो हमारा दूध है मिल्क, हम इसमें डाल लेंगे।
बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है, जैसे नॉर्मल कोई भी आप कॉफ़ी करते हैं, बट ये कि ये सैशे बैग्स में आता है, वो जो दूसरा होता है आ, उसको हम सैशे बैग्स नहीं होता, वो मिक्सअप कर देते हैं। तो इस तरह से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे ग्रीन टी होता है उसको आप डिप करना होता है बार बार, उसी तरह से ये बाकी आप उसको दो मिनट अगर छोड़ भी देंगे तब भी ये बहुत अच्छे से मिक्सअप हो जाएगा। और ये अपना जो कलर है ये अब दिखाने लग गया है धीरे धीरे। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए इसमें छोड़ेंगे, फिर हम इसका फर्दर कलर चेक करते हैं। तो गाइस हमने दो से तीन मिनट को रखा, साथ ही साथ हम डिप भी करते रहे। तो मैं आपको एक चीज़ बताना था, ये जो है कॉफ़ी है ना, इंस्टेंट कॉफ़ी है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और अभी से बहुत अच्छा अरोमा, बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। तो अब हम इसको आ, अपने डिप को जो है निकाल के साइड रख लेते हैं। तो अब मैं इसका आपको पहले कलर दिखा देता हूँ। तो ये हॉट कॉफ़ी है, इस तरह का इसका फर्स्ट कलर आया है, ठीक है। और दो से तीन मिनट हमने इसको डिप किया, ज़्यादा देर नहीं किया है। और अब मैं एक बार इसको, अभी जो मुझको फर्स्ट स्मेल आ रही है बहुत अच्छी, बहुत डिलाइट और बहुत स्ट्रॉन्ग तो स्टार्टिंग में आ रही थी, अब स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं आ रही है। जब भी बैग मेरे हाथ में था, अब मैं इसका सिप लेके टेस्ट करके आपको रिव्यू करता हूँ। तो गाइज मैंने ये इसको टेस्ट किया है, तो जो इसका फर्स्ट टेक्सचर है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी नहीं है ये, ठीक है। बहुत क्रीमी सा टेक्सचर आ रहा है कॉफ़ी के अंदर भी बहुत सारी कॉफ़ीज आती है, तो हार्ड कॉफ़ी तो बिल्कुल भी नहीं है, ना ही सिर पे चढ़ रही है अचानक से। और बहुत अच्छी स्मेल आ रही है, बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है, कोई इशू नहीं है कहीं भी। और जिस आप, आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं, अगर आपको शुगर थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा, अगर कम तो कम। बाकी टेस्ट में कोई भी दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं है। एक, एक डिफरेंट कलर का मैं, डिफरेंट टाइप का मैं फ्लेवर इसको महसूस कर पा रहा हूँ, टेस्ट कर पा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि कॉफ़ी कुछ ऐसी होती है कि आपने यूज़ किया और आपको ऐसा लगे यार ये मैंने क्या ले लिया, तो वो ऐसा नहीं है। बहुत मिल्की क्रीमी टाइप की कॉफ़ी बन रही है ये, तो बहुत अच्छा है प्रोडक्ट है ओवरऑल। तो ओवरऑल मुझे बहुत अच्छी कॉफ़ी लगी। और सबसे बेस्ट पार्ट है कि एक तो ये ट्रैवल फ्रेंडली भी है। अगर आप कॉफ़ी के शौकीन हैं तो आप इस पैकेज को परचेज़ करके अपने साथ कहीं भी ले जा सकते हैं, वहाँ पे ईजिली इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Ready to ready to drink है, ठीक है। बाकी कॉफ़ी की तरह नहीं थोड़ा टाइम लग जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इंस्टेंट इंस्टेंट इसका कलर शो करता है। जैसे मैंने आपको दिखाया था कि डाला के तुरंत आया, क्योंकि अगर इसकी क्वालिटी कॉफ़ी की अच्छी नहीं होती तो ये टाइम लगाता, ठीक है। तो ओवरऑल बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा मुझे, मैं फॉर श्योर इसको रिकमेंड करूंगा। अगर आपको कॉफ़ी में थोड़ा इंटरेस्ट है और आप कुछ डिफरेंट ट्राई करना चाहते हैं, बाकी नई कंपनी है, मैं तो कहूँगा कि आप सपोर्ट करें। Made in India है, सारी चीज़ें अच्छे से कर रहे हैं ये लोग। और कॉफ़ी बहुत अच्छी लगी मेरे को, बहुत अच्छा टेस्ट है इसका। मैं फिर वही बातें रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ओवरऑल अगर इसको रेटिंग दूँ दस में से तो मैं इसको नौ दूंगा। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी आप इसको परचेज़ करें वन टाइम तो ही आप इसका रिव्यू कर पाएंगे। बाकी कोई भी किसी भी तरह की कमी नहीं है, कोई हार्ड कॉफ़ी नहीं है, बहुत माइल्ड, माइल्ड भी नहीं कहूँगा, बाकी जो कॉफ़ी का टेस्ट है वो बहुत प्यारा है। जो एक कॉफ़ी का ओरिजिनल टेस्ट होना चाहिए, ना ही वो कड़वी होनी चाहिए ना ही वो मीठी होनी चाहिए, तो वो इसका है। तो आ, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है sleepy owl की तरफ से। तो मैं कहूँगा कि अगर आपको अच्छा लगे, हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें। Thank you so much.